कल के मैच में काफी सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक हुए हैं। चलिए मैं आप लोगों को जल्दी से बता देता हूँ। जी हाँ गाइस, आप लोगों को पता ही होगा कल था match between RCB and Sunrisers Hyderabad, जिसे सनराइजर्स हैदराबाद 25 रन से जीत लिए। और भाई क्या मैच था ये। कल के मैच में रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स ब्रेक हुए हैं। एंड आप लोगों को पता होगा कि हैदराबाद IPL हिस्ट्री का सबसे हाईएस्ट रन बनाए थे इसी साल, और कल के मैच में वो अपने ही रिकॉर्ड को ब्रेक करके फिर से एक नया रिकॉर्ड बनाया of 287 run, which is the highest team score in IPL now. Then कल सेकंड इनिंग्स में भी सबसे हाईएस्ट स्कोर बना आज तक का। जी हाँ, आरसीबी चेज करते हुए 262 रन बनाए थे and it is the highest team score in the IPL while batting second. Then कल एक टी ट्वेंटी मैच में सबसे ज्यादा रन बने which is 549 run, and ये first ever T twenty game था जिसमें 50 से भी ज्यादा चौके लगे हैं। Then Travis head ने 100 रन बनाए इन 39 बॉल्स। एक टी ट्वेंटी मैच में सबसे ज्यादा सिक्सेस लगाए गए हैं एंड ये सिर्फ IPL में नहीं, एक टी ट्वेंटी मैच में सबसे ज्यादा रन बनाए कल। एंड ऑफकोर्स कल के मैच में बहुत ज्यादा क्रेडिट जाता है dinesh Karthik को भी। वो बैंगलोर की तरफ से बहुत अच्छा खेले एंड उन्होंने 35 बॉल्स में 83 रन बनाए थे, जिसमें से उन्होंने 5 चौके लगाए थे और 7 छक्के। एंड उनका एक सिक्स भाई इतना लंबा गया था कि वो बन गया IPL 2024 का लॉन्गेस्ट सिक्स। वो 108 मीटर्स का सिक्स मारे थे भाई। एंड आरसीबी अब दोनों रिकॉर्ड्स होल्ड करते हैं। लोएस्ट स्कोर इन IPL तो उनका था ही, लेकिन कल के मैच के बाद most run conceded in IPL भी हो गया है। बढ़िया चेज करते वक्त इतना स्कोर किसी ने नहीं किया था, तो ये रिकॉर्ड भी तो बैंगलोर का ही है। आप लोगों को कल का मैच कैसा लगा था मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। और भाई जिन्होंने कल का मैच मिस किया है, सैड फॉर यू भाई।